हाँ जी, तो क्या हालचाल। साल दो हज़ार उन्नीस में मिली हार का बदला भारतीय टीम ने न्यूजीलैंड से ले लिया है। धोनी के रनआउट का बदला भारतीय टीम ने ले लिया है। अब बारी है दादा का बदला लेने की, दो हज़ार तीन की हार का बदला लेने की। तो क्या भारतीय टीम इस मुकाबले को भी डोमिनेट करेगी और फाइनल जीतकर चौथा वर्ल्ड कप अपने नाम करेगी? एक टी ट्वेंटी का, दो फिफ्टी ओवर का ऑलरेडी हमारे पास है, ये चौथा होगा। ऑस्ट्रेलिया के पास जो है छः है, ये सातवां होगा। तो क्या ऑस्ट्रेलिया जो कि सात फाइनल खेली है, पांच जीती है, क्या एक और फाइनल जीतेगी या फिर ऑस्ट्रेलिया को जो है भारतीय टीम परास्त करके बारह सालों के बाद जो है ये वर्ल्ड कप अपने नाम करेगी? ये मुकाबला बहुत ही कांटे का होगा। तो कौन सी टीम ये मुकाबला जीत सकती है और हमारी ड्रीम इलेवन की टीम किस तरीके से दिखने वाली है, किस किस प्लेयर को हमें अपनी फैंटेसी टीम में ड्रीम इलेवन टीम में शामिल करना है, वो भी इस वीडियो में डिस्कस किया जाएगा। इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया फाइनल मुकाबला, इंतजार की घड़ियां समाप्त हो चुकी है। अब हर किसी के मन में यही सवाल है कि भैया क्या इस बार हम वर्ल्ड कप जीतेंगे या ऑस्ट्रेलिया एक बार फिर से जो है हमें एक गहरा घाव देने वाली है दो हज़ार तीन की तरह। तो नरेंद्र मोदी स्टेडियम सज चुका है, उन्नीस नवंबर दो बजे से मुकाबला खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट से शुरुआत करते हैं तो तीस मुकाबले हुए हैं, ढाई सौ के आसपास का एवरेज स्कोर है। पंद्रह मैच चेस, पंद्रह मैच यहाँ पे डिफेंड हुए हैं। तीन मैच इस तीस मैचों में चार बार तीन सौ प्लस यहाँ पे बना है, ग्यारह बार जो है ढाई सौ से तीन सौ, दो सौ से ढाई सौ आठ बार और दो सौ से नीचे जो है सात बार यहाँ पे बनता हुआ नजर आया है। आखिरी मैच दस नवंबर को खेला गया था, दो सौ चौवालीस बना, चेस हो गया। अफगानिस्तान के सामने चेस किया था अफ्रीका ने, पांच विकेट से जीती थी, इतनी भयंकर फॉर्म वाली टीम। सात विकेट पेसर्स को, सात विकेट स्पिनर्स को मिले। यहाँ दो सौ छियासी बना, चेस नहीं हो पाया, ऑस्ट्रेलिया जीत गई। चौदह विकेट पेसर्स को, छह विकेट स्पिनर्स को मिले। इंग्लैंड के सामने मुकाबला था इंडिया पाकिस्तान, एक सौ इक्यानवे बना, चेस हो गया, नौ विकेट पेसर्स को, चार विकेट स्पिनर्स को मिले। यहाँ भी रन नहीं बने, यहाँ भी कुछ खास रन नहीं बने, दो सौ बयासी बना, चेस हो गया। न्यूजीलैंड नौ विकेट से जीत गई इंग्लैंड के खिलाफ, पांच विकेट पेसर्स को, पांच विकेट स्पिनर्स को मिले। तो इन चार मैचों की कहानी जो कि इस वर्ल्ड कप की है, ये बयां करती है कि पेसर्स को यहाँ थोड़ा ज़्यादा विकेट मिल रहा है इन कंपैरिजन टू स्पिनर्स। हालांकि स्पिनर्स भी विकेट चटका रहे हैं और बैटर्स जो है इक्वली एंजॉय कर रहे हैं। अब उतना नहीं जैसा आखिरी मैच में हमने न्यूजीलैंड के खिलाफ देखा था। यहाँ पर तीन सौ, तीन सौ बीस के आसपास का टोटल फाइटिंग टोटल होगा और इस स्कोर पे भी मुकाबला जीता जा सकता है। और यहाँ पे हमें ब्लैक रेड दोनों टाइप की विकेट देखने को मिलती है और अच्छा खासा बाउंस स्विंग हमें देखने को मिलता है। बैटर्स भी जो है एंजॉय करते हैं, बट इतना आसान नहीं होता है। तभी तो आप देख रहे हैं एक दो तीन चार मुकाबलों में एक भी बार तीन सौ प्लस नहीं बना है। तो बैटर्स एंजॉय करते हैं, बट उतना नहीं, ज़्यादा स्विंग बॉलर्स यहाँ पे एंजॉय करेंगे। और यहाँ पे मुझे लगता है कि तीन सौ के आसपास का ज़्यादा से ज़्यादा इतना इसके आसपास का टोटल देखने को मिल सकता है। तीस मुकाबलों में दो सौ उन्नीस विकेट पेसर्स को और एक सौ सत्रह विकेट यहाँ पे स्पिनर्स को मिले हैं। और एक सौ पचास बार ये टीमें आमने सामने हुई है, संतावन इंडिया, तिरासी जो ऑस्ट्रेलिया जीती है। और आखिरी के दस मुकाबलों में हम देखें तो पाँच पाँच दोनों टीमें जीती है, मामला फिफ्टी फिफ्टी का रहा है।
भारतीय टीम इस वर्ल्ड कप में दस मैच खेली है और दसों जीत चुकी है। ऑस्ट्रेलिया की टीम जो है स्टार्टिंग में तो लग रहा था भैया बाहर हो जाएंगे, लेकिन उसके बाद गजब का कॉमबैक। दस मैच खेले हैं जिसमें से आठ जीते हैं, शुरू के दो तीन मैच हारे थे, दो मैच हारे थे। इंडिया की बात करते हैं तो सेमीफाइनल में इंडिया ने न्यूजीलैंड को गजब परास्त किया, मतलब चार सौ के आसपास का टोटल। रोहित शर्मा की ताबड़तोड़ बल्लेबाजी, गिल उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे थे। नॉकआउट मुकाबले में इस तरीके की फियरलेस बल्लेबाजी रोहित शर्मा और शुभमन गिल ही कर सकते हैं। उसके बाद किंग का जो है परफॉर्मेंस हमें इस वर्ल्ड कप में बहुत ही शानदार देखने को मिला। और अभी इन्होंने सचिन तेंदुलकर क्रिकेट के भगवान को सरपास किया है ओ डी आई में सेंचुरी लगाने के मामले में। अभी न जाने कितने रिकॉर्ड विराट बनाने वाले हैं। श्रेयस भी बैक टू बैक सेंचुरी जड़ रहे हैं और के एल राहुल भी कंधे से कंधा मिला रहे हैं। तो इंडिया का टॉप फाइव इस वक्त बहुत ही शानदार फॉर्म में है। सूर्य कुमार यादव को जो है टेस्ट किया जा रहा है, बट ये कुछ खास जो है सफल साबित नहीं हुए, तो ये कमजोर कड़ी है। उसके अलावा गेंदबाजी की बात की जाए तो भारतीय गेंदबाजी बहुत ही शानदार हो रही है, खास करके शमी एक तरफा जो है गेंदबाजी करे, एक तरफा मैच करते रहे। सात विकेट आखिरी मुकाबले में, पांच पांच विकेट ले रहे थे, पांच विकेट से मन नहीं भरा तो भैया आखिरी मैच में सात विकेट ले लिया। तो क्या इस मैच में आठ नौ विकेट भी ले सकते हैं? ले सकते हैं भैया, ये शमी है, एक अलग वर्जन हमें देखने को मिल रहा है और बहुत ही शानदार गेंदबाजी हो रही है। बुमराह उनका अच्छा साथ निभा रहे हैं। सिराज भी आखिरी मैच में थोड़ा एक्सपेंसिव साबित हुए थे, बट ओवरऑल इस टूर्नामेंट में इन दोनों ने बहुत अच्छी गेंदबाजी करी है। और कुलदीप यादव और जडेजा ये दोनों स्पिनर्स जो है बहुत ही कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं। तो ओवरऑल भारतीय टीम की बल्लेबाजी, गेंदबाजी सब कुछ बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। दो हज़ार उन्नीस में धोनी के रनआउट का बदला ले लिया गया है, दो हज़ार उन्नीस में सेमीफाइनल में मिली हार का बदला ले लिया गया है। अब दो हज़ार तीन का बदला यहाँ पे बीस सालों के बाद लेने की बारी है। अब देखते हैं कि भारतीय टीम इस मुकाबले में दो हज़ार बीस दो हज़ार तीन के हार का बदला ले पाती है या नहीं। पिछले पांच मुकाबलों में बैक टू बैक पांच मुकाबले इंडिया की टीम जीती है और ऑस्ट्रेलिया की टीम भी बैक टू बैक पांच मुकाबले जीती है। आखिरी के चार मुकाबलों पर नजर डाली जाए तो पंद्रह नवंबर दो हज़ार तेईस इंडिया न्यूजीलैंड तीन सौ संतानवे यहाँ पे बना था, तीन सौ सत्ताईस दूसरी पारी में बना, इंडिया तीन सौ सत्तर रन से मुकाबला जीत गई। उसके बाद जो है इंडिया वर्सेस नीदरलैंड चार सौ दस अगेन यहाँ बना और ये हम देख सकते हैं कि ढाई सौ यहाँ पे बन पाया, एक सौ साठ रन से इंडिया जीत गई। और पाँच नवंबर को इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका तीन सौ छब्बीस बना, तिरासी पे ऑल आउट हो गई। यहाँ पे इंडिया के आखिरी मुकाबलों की हम बात कर रहे हैं और इंडिया हम देखें यहाँ दो सौ तैंतालीस रन से जीती, यहाँ तीन सौ दो रनों से जीती, तीन सौ सत्तावन बनाया, पचपन पे जो है यहाँ पे ऑल आउट कर दिया। तो हम देख रहे हैं कि ये देखिए यहाँ ऑल आउट किया, यहाँ ऑल आउट किया, यहाँ भी ऑल आउट किया और यहाँ भी ऑल आउट किया। हर मैच में इंडिया जो है सामने वाले को ऑल आउट करते रही है और बड़े बड़े अंतराल से एक सौ साठ, तीन सौ दो, दो सौ तैंतालीस, यहाँ भी नॉकआउट मुकाबले में सत्तर रनों से जो है जीतना बहुत बड़ी बात होती है। तो बहुत ही खतरनाक फॉर्म में भारतीय टीम नजर आ रही है। और टॉप फैंसी पिक की बात की जाए तो हमारी पहली पिक हिटमैन रोहित शर्मा, एक अलग ही अंदाज में ये बल्लेबाजी कर रहे हैं। फियरलेस हिटमैन रोहित शर्मा हमें देखने को मिल रहे हैं और ताबड़तोड़ सैंतालीस, इकसठ, चालीस, सतासी बैक टू बैक इनके बल्ले से जो है रन देखने को मिले। स्टार्टिंग में सेंचुरीज भी देखने को मिली थी, बट सीन ये है कि अब ये फियरलेस गेम खेल रहे हैं, एक अच्छा स्टार्ट करके देते रहे ताकि विराट कोहली, श्रेयस अय्यर अच्छे से अपना टाइम ले पाए और रन कर पाए। और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ देखी जाए तो आखिरी मैच में जल्दी आउट हो गए थे, लेकिन उससे पहले इक्यासी, तीस, एक सौ नब्बे और इस वेन्यू पर छः पारियों में तीन सौ सात रन बनाए, इक्यावन का एवरेज है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ साठ का लगभग एवरेज है, चौवालीस पारियों में लगभग लगभग ढाई हज़ार दो हज़ार तीन सौ बत्तीस रन बना चुके हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए देखा जा सकता है इस मैच में रोहित एक बार फिर से अपने शानदार हिट से सबका दिल जीत सकते हैं और आपको फैंटेसी में बहुत सारा पॉइंट्स करके दे सकते हैं। शुभमन गिल हमारी दूसरी पिक, अस्सी बनाया, इक्यावन बनाया, बानवे बनाया। आखिरी मैच में मैंने कहा था कि ये भी अच्छा खेलने वाले हैं और इस मैच में भी खेलेंगे। रिटायर्ड हट हो गए थे, नहीं तो सेंचुरी भी हमें देखने को मिलती है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ आखिरी मीट में एक सौ चार, यहाँ चौहत्तर, सैंतीस और ओवरऑल छः पारियों में दो सौ अड़सठ रन है। और ये जो मैदान है जहाँ पे ये मैच खेला जाने वाला है, इस वेन्यू पर I P L में गजब की इन्होंने कुटाई की। इनका फेवरेट मैदान है। हालांकि ओ डी आई में एक ही मैच है, सोलह रन है, बट ये मत देखिए, भूल जाइए, I P L को देखिए, यहाँ पर गजब की कुटाई की थी। और इस मैच में अगर जी एल जीतना चाहते हो तो इनको कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी देख सकते हो, हो सकता है ये सेंचुरी जड़ जाए। अगर फाइनल का दबाव, ये फाइनल ये सोच के खेलेंगे फाइनल है तो नहीं खेल पाएंगे, अगर ये फियरलेस होकर खेलेंगे तो I P L की तरह ही यहाँ पर भी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी, सेंचुरी, डबल सेंचुरी कुछ भी कर सकता है ये खिलाड़ी। इनका पसंद पसंदीदा मैदान है। दूसरे पिक ये। तीसरे पिक विराट कोहली, सेंचुरी यहाँ पे सचिन को सरपास किया, पचासवीं सेंचुरी, इससे पहले पचास रन एक विकेट, एक सौ एक रन, अट्ठासी रन, बहुत ही शानदार बल्लेबाजी कर रहे हैं, बैक टू बैक रन। यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पचासी, बहुत ही क्रिटिकल सिचुएशन में ये इनिंग आई थी। उससे पहले छप्पन, चौवन, इकतीस, तिरपन का एवरेज इनका भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ है। छियालीस पारियों में तेईस सौ तेरह रन है। मुझे लग रहा है किंग एक बार फिर से चल सकते हैं, इनको कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए सेफ टीम में देख सकते हो। और Shreyas Iyer back to back दो सेंचुरी, एक सौ पाँच, एक सौ अट्ठाईस, सतहत्तर, बयासी इस तरीके का स्कोर किया। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अड़तालीस, एक सौ पाँच, दस पारियों में दो सौ सत्तर रन बना चुके हैं। और इस वेन्यू पर दो मैच खेले ओ डी आई का और एक सौ तैंतीस रन बनाया, साठ प्लस का एवरेज मान के चलो इस वेन्यू पर भी है। तो श्रेयस अय्यर ऑब्वियसली ये भी हमारे टॉप फैंटेसी पिक की सूची में आते हैं। इस मैच में अपनी श्रेष्ठ पारी दिखा सकते हैं, back to back third century in the row आ जाए तो फिर हैरान मत होइएगा। के एल राहुल विकेट कीपर तो हमें लेना ही है, ऑस्ट्रेलिया का विकेट कीपर कुछ खास फॉर्म में है नहीं, तो के एल राहुल को भी उठा लो। और फॉर्म देखो एक सौ दो, उनचालीस रन, ये बीस बाईस गेंदों में ही आया था। उसके अलावा यहाँ पे उनचालीस रन बनाया। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ आखिरी मिनट में संतानवे रन बनाया था, सेंचुरी से चुक गए थे, ठीक है। छक्का मारना चाहिए था, मतलब शायद छक्का मारा था, चौका के लिए चला गया था, ऐसा ही कुछ हुआ था मतलब। तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पंद्रह पारियों में छह सौ पच्चीस रन, छप्पन का एवरेज है। तो के एल राहुल भी अपनी कमाल लाजवाब पारी से आपको प्रभावित कर सकते हैं। सूर्य कुमार यादव कुछ खास फॉर्म में नहीं है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दो फिफ्टी हमें देखने को मिले पिछली पांच पारियों में, और इस वेन्यू पर तीन पारियों में एक सौ चार रन है। जी एल वगैरह के लिए ट्राई कर सकते हो। मेरी जो पिक है वो है रविंद्र जडेजा, जो कि सैंतीस विकेट ले चुके हैं, पाँच सौ छाछठ रन बना चुके हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। और ये इनका आ, मतलब लोकल बॉय है, इनका मैदान है, ये यहाँ पर खेले हैं, पले बड़े हैं, इस मैदान को अच्छे से जानते हैं। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ आखिरी मीट में तीन विकेट, पैंतीस रन, तीन विकेट, नंबर्स अच्छे हैं, फॉर्म भी अच्छा है, जीरो दो पाँच विकेट, पैंतीस रन, एक विकेट, एक विकेट। बल्लेबाजी भी अच्छी कर रहे हैं, गेंदबाजी भी अच्छी कर रहे हैं, बड़े मैच के प्लेयर हैं, तो इस मैच में अच्छा कर सकते हैं। और ऑब्वियसली मोहम्मद शमी को मैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए रिकमेंड करूंगा। यहाँ सात विकेट, यहाँ दो विकेट, पाँच विकेट, चार विकेट, पाँच विकेट, मतलब तेईस विकेट, ये तेईस चौबीस विकेट ले चुके हैं। पाँच चार नौ पाँच चौदह दो सोलह, सोलह और सात बाईस, सोलह सात तेईस, तेईस विकेट ये ले चुके हैं। कितनी पारियों में? तीन तीन छः पारियों में ही। बहुत कम पारियाँ खेली है इंडिया ने, दस मैच खेले, चार और खेले होते तो पता नहीं क्या कर दिए होते, तीस पैंतीस विकेट ले चुके होते, जो कि बहुत बड़ी बात होती है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक पाँच तीन अच्छे नंबर से तेईस पारियों में अड़तीस विकेट है, इस मैच में अच्छा कर सकते हैं। कुलदीप यादव को भी ट्राई किया जा सकता है, इक्कीस पारियों में इकतीस विकेट हैं इनके ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ और दो दो विकेट लगातार इन्होंने लिया है। और इस वेन्यू पर दो पारियों में चार विकेट है। फॉर्म भी अच्छा है, एक दो दो दो, ये भी मेरी तरफ से रिकमेंडेड है, मेरी टॉप फैंटेसी पिक की सूची में आते हैं। ऑब्वियसली जसप्रीत बुमराह बीस पारियों में अट्ठाईस विकेट ये ले चुके हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। इस वेन्यू पर एक मैच दो विकेट, और ये देखिए दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, दो विकेट। बड़े मैच के प्लेयर इस मैच में अच्छा कर सकते हैं। एक दो एक तीन, फॉर्म भी बहुत अच्छा है इनका। और चाहो तो सिराज को भी ट्राई कर सकते हो, हालांकि आखिरी मैच में पिटे जरूर थे, लेकिन इस ओवरऑल टूर्नामेंट में अच्छी गेंदबाजी करी है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भी एक एक दो तीन, और यहाँ आखिरी इनिंग्स देखी जाए तो एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, छः पारियों में सात विकेट ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। इस वेन्यू पर चार पारियों में सात विकेट है। ऑस्ट्रेलिया की बात की जाए तो भैया ऑस्ट्रेलिया की टीम गजब का परफॉर्मेंस दे रही है। डेविड वार्नर फॉर्म में आ चुके हैं, ट्रेविस हेड फॉर्म में आ चुके हैं। ये दोनों जो है ऑस्ट्रेलिया को तेज शुरुआत दे रहे हैं। ऊपर से मिच मार्श ने अभी एक सौ सतहत्तर बनाया था, आखिरी मैच में डक पे जरूर आउट हुए थे, लेकिन अभी उस मैच से पहले एक सौ सतहत्तर बनाया था और उस मैच से जस्ट पहले इन्होंने दो सौ रन बनाए थे। मतलब तिरानवे पे सात विकेट से दो सौ इक्यानवे चेस करवाना ये ऑस्ट्रेलिया ही कर सकती है। और ऑस्ट्रेलिया एक ऐसी टीम जो कि ऐसे फॉर्म में हो ना हो, लेकिन नॉकआउट मुकाबलों में, वर्ल्ड कप के मुकाबलों में हमेशा ही अच्छा करते हैं, हमेशा ही ये डिलीवर करते हैं। इनके प्लेयर्स को I P L, big bash, इन सबसे ज़्यादा मतलब नहीं होता, इनको आई सी सी इवेंट्स जीतने होते हैं और उसी की ये सालों दर साल तैयारी करते रहते हैं। भले ही जो है ये I P L ना खेलें, पैसे ना कमाएं, लेकिन इनको वर्ल्ड कप जीतना है, उसी की ये प्रिपरेशन करते हैं। और उसी का रिजल्ट है कि ये लोग छः वर्ल्ड कप रखे हैं, छः वर्ल्ड कप, शायद दो चैंपियंस ट्रॉफी इनके पास है, आठ आठ दस दस के आसपास इनके पास जो है आई सी सी ट्रॉफीज़ होंगी, जिसमें से पांच जो है फिफ्टी ओवर वर्ल्ड कप है, एक जो है टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप है और चैंपियंस ट्रॉफी वगैरह है। तो बहुत ही कमाल की ये टीम है। फॉर्म की बात की जाए तो दोनों बहुत अच्छे फॉर्म में ओपनर्स, और मिच मार्श ने भी अभी बड़ी पारी खेली थी और ग्लेन मैक्सवेल ने भी सिंगल हैंडली मैच जिताया था। David Warner single handedly match जिताने की क्षमता रखते हैं। स्मिथ फॉर्म में आ चुके हैं, लबुछने का फॉर्म थोड़ा सा इधर उधर होता रहता है। और गेंदबाजी की बात की जाए तो भाई जिस तरीके की गेंदबाजी, मतलब ईडन गार्डन जो कि उतना ज़्यादा गेंदबाजों के लिए मदद नहीं कर रहा था, और वहाँ पर ऐसी गेंदबाजी कर रहे थे मानो ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया गेंदबाजी कर रही हो, लॉर्ड्स में गेंदबाजी कर रही हो, इंग्लैंड में, साउथ अफ्रीका की पिचेस पे गेंदबाजी कर रही हो, ऐसी इस तरीके की गेंदबाजी इन्होंने करी। और खुद पैट कमिंस, स्टार्क, हैज़लवुड, तीनों पेसर्स बहुत ही कमाल के फॉर्म में नजर आए। और जंपा के लिए भी आखिरी मैच में पीटे जरूर थे, लेकिन जंपा के लिए भी टूर्नामेंट बहुत ही शानदार गया है, तीन तीन चार चार विकेट हर मैच में। तो ये टीम पेपर पर उतनी मजबूत तो नज़र नहीं आ रही है जितनी इंडिया की टीम नज़र आ रही है, बट ऑन फील्ड इस टीम को देखें तो ये इस टीम के पास जो है सिंगल हैंडली मैच जिताने वाले हीरोज़ हैं और ये टीम जो है किसी एक खिलाड़ी पर डिपेंड नहीं है। ये टीम जो है तिरानवे पे सात के बाद से भी तीन सौ चेस कर सकती है, ये ऐसी टीम है। इसी वजह से इनके पास पाँच जो है वर्ल्ड कप है। तो ऑस्ट्रेलिया को हल्के में लेना जो है बहुत ज़्यादा भारी पड़ सकता है भारतीय टीम के लिए और ओवर कॉन्फिडेंस में तो नहीं खेलना है, ये सोच के खेलना है कि सामने ऑस्ट्रेलिया है और उन्हें हराना है, तब जाके कुछ हो पाएगा। ठीक है, आइए इनकी तरफ से प्लेयर प्लेयर बाद में पिक करेंगे, पहले इनके परफॉर्मेंस पर नजर डालते हैं। तो पहले तो बैक टू बैक हारे, लेकिन आखिरी मुकाबला साउथ अफ्रीका जैसी इनफॉर्म टीम को दो सौ बारह पे ऑल आउट कर दिया। हालांकि तीन विकेट से ही मुकाबला जीते, बट बहुत ही शानदार मैच हुआ। यहाँ पे तीन सौ छह बनाया आ, बना बांग्लादेश ने बनाया, ऑस्ट्रेलिया ने चेस कर लिया। यहाँ जो है दो सौ इक्यानवे चेस किया तीन विकेट से, जिसमें मैक्सवेल का दोहरा शतक आया था। यहाँ जो है एक सौ सतहत्तर मार्स का आया था। यहाँ इंग्लैंड को जो है तैंतीस रनों से हराया। तो बैक टू बैक अच्छी जीतें दर्ज करके आ रहे हैं। बैटिंग बॉलिंग दोनों ही अच्छी हो रही है। पहली पसंद इनकी तरफ से ऑब्वियसली डेविड वार्नर, बड़े मैच के प्लेयर, इस मैच में अच्छा कर सकते हैं। फॉर्म की बात की जाए तो तिरेपन, यहाँ इक्यासी, आखिरी मैच में भी अच्छी शुरुआत किए थे, ताबड़तोड़ शुरुआत किए थे, बट उसको बड़ी पारी में तब्दील नहीं कर पाए। इंडिया के खिलाफ इकतालीस, छप्पन और यहाँ पे तिरेपन, बावन यहाँ पे करते हुए नजर आए हैं। ठीक है, तो इनका फॉर्म बहुत ही अच्छा है। साथ ही साथ पच्चीस पारियों में बारह सौ पंद्रह ये बना चुके हैं इंडिया के खिलाफ। इस मैच में चल सकते हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी आप इनको देख सकते हो और इस मैच में इनकी फिफ्टी वगैरह आ सकती है या फिर सेंचुरी भी जड़ सकते हैं। ट्रेविस हेड दो विकेट लिया था और बासठ रन भी यहाँ पे बनाया था। यहाँ पे एक सेंचुरी भी हमें देखने को मिल रही है इंडिया के खिलाफ। Thirty three, fifty one, forty two, आठ पारियों में जो है दो सौ आठ रन बना चुके हैं। तो चाहो तो ट्राई कर सकते हो, बट मेरी जो पिक है वो है मिच मार्श। ऑब्वियसली यहाँ पे एक सौ सतहत्तर बनाया, छत्तीस बनाया, उससे पहले सेंचुरी भी जड़ी थी। इंडिया के खिलाफ ninety six, forty seven, sixty six इस तरीके का स्कोर किए हैं। दस पारियों में चार सौ अड़तालीस और चार विकेट भी हैं, लगभग पचास का एवरेज है इंडिया के खिलाफ। तो इस मैच में ये अच्छा कर सकते हैं, बड़े मैच के प्लेयर है, बड़ी बड़ी पारियां खेलते हैं, सिंगल हैंडली मैच जिताते हैं। आ, उसके अलावा स्टीवन स्मिथ स्टेबल बल्लेबाज अब फॉर्म में भी आ चुके हैं, तीस, तिरसठ, चौवालीस, यहाँ पे इकहत्तर किया और इंडिया के खिलाफ भी फोर्टी सिक्स, सेवेंटी फोर करते हुए नजर आए हैं। चौबीस पारियों में तेरह सौ छः रन है। इस वेन्यू पर भी एक मैच खेले, चौवालीस रन बनाए, नंबर्स अच्छे हैं, तो ये भी हमारे टॉप फैंटेसी पिक की सूची में आते हैं। लबुछने को ट्राई करना है तो कर सकते हो, इकहत्तर बासठ यहाँ पे किए हैं और इंडिया के खिलाफ भी ठीक ठाक फॉर्म है, बहत्तर उनचालीस, ग्यारह पारियों में तीन सौ सतासी रन। इस वेन्यू पर एक मैच खेले, इकहत्तर रन बनाए, तो ट्राई कर सकते हो। बट मेरी जो पिक है वो है ग्लैन मैक्सवेल, दो सौ एक रन एक विकेट, आखिरी मैच में नहीं चले थे, उससे पहले इकतालीस रन एक विकेट, यहाँ पे सेंचुरी जड़ी। बहुत ही कमाल का वर्ल्ड कप जा रहा है मैक्सवेल के लिए। और इंडिया के खिलाफ पंद्रह रन चार विकेट, आठ रन उनसठ रन, तिरसठ रन एक विकेट, बीस पारियों में नौ सौ चौवालीस रन है, आठ विकेट है, नंबर्स अच्छे हैं। और कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी देखना है तो जी एल वगैरह में देख सकते हो।
जॉश इंग्लिस को मैं स्किप करूंगा, कुछ खास फॉर्म में नहीं है, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। और मैं रिकमेंड करूंगा ये फैट कमिंस को, टॉप फैंसी पिक में आते हैं। तीन विकेट, बहुत शानदार गेंदबाजी कर रहे थे आखिरी मुकाबले में, दो मैचों से विकेटलेस जा रहे थे, उससे पहले दो विकेट, सैंतीस रन दो विकेट, बैटिंग भी ये कर सकते हैं। मैक्सवेल के साथ इन्होंने ही मैच जिताया था और इंडिया के खिलाफ बीस पारियों में छब्बीस विकेट ये ले चुके हैं। उसके बाद मिच स्टार्क भी मेरे टॉप फैंसी पिक की सूची में आते हैं। इंडिया के खिलाफ अट्ठारह पारियों में सत्ताईस विकेट है और इंडिया के खिलाफ एक एक पाँच तीन इस तरीके का प्रदर्शन। आखिरी मैच में तीन विकेट, यहाँ दो विकेट, और बाएं हाथ के बहुत ही शानदार गेंदबाज। और एडम जंपा बाईस पारियों में चौबीस विकेट इंडिया के खिलाफ, यहाँ इस वेन्यू पर तीन विकेट और इंडिया के खिलाफ आखिरी पांच इनिंग देखी जाए तो एक एक जीरो एक दो दो चार इस तरीके का प्रदर्शन। और फॉर्म भी अच्छा है, दो एक तीन तीन, बीच में तो चार चार विकेट हर मैच में ले रहे थे। कोहली को परेशान करते हैं, रोहित को भी परेशान करते हैं, ये भी हमारी टॉप फैंसी पिक की सूची में आते हैं। जॉस हैजलवुड दस पारियों में पंद्रह विकेट, आखिरी मैच में दो विकेट लिया था और यहाँ तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट और यहाँ भी दो दो तीन तीन विकेट लिया था। इंडिया के खिलाफ अभी इसी वर्ल्ड कप के आ, मुकाबले में तीन विकेट लिया था। इस मैच में अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं, तो ये भी हमारी टॉप फैंसी पिक की सूची में आते हैं। सेफ टीम की बात की जाए तो यहाँ है के एल राहुल, उसके अलावा जो है Rohit Sharma, vice captain David Warner को हमने बनाया है, captain Virat Kohli, Shreyas Iyer, Shubman Gill, Jadeja, Maxwell, Mohammed Shami, Zampa और जसप्रीत बुमराह यहाँ पे नजर आ रहे हैं। जसप्रीत बुमराह की जगह आप स्टार्क को ले सकते हो, स्टार्क, मिच स्टार्क को, ठीक है, जसप्रीत बुमराह की जगह। उसके अलावा रिस्की टीम की बात की जाए तो यहाँ पे के एल राहुल, वाइस कैप्टन जो है वो Rohit Sharma, David Warner, Virat Kohli, Mitch Marsh, Shubman Gill captain, Ravindra Jadeja, Maxwell, Starc, Mohammed Shami और कुलदीप यादव, ये है हमारी रिस्की टीम। बाकी फाइनल अपडेट टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिलेगी। तो हमारे प्रीमियम टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए आपको करना कुछ नहीं है, आपको सिंपली इस यूज़र आईडी को सर्च करना है टेलीग्राम पे, हम वहाँ पे मिल जाएंगे, या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा जहाँ पर फाइनल टीम दी जाती है। असली प्रेडिक्शन हमारे टेलीग्राम पर ही आता है। और विमेंस बिग बैश चल रहा है और भी बहुत सारे मैचेज हो रहे हैं, तो हो सकता है बीच में वीडियो ना आए। आ, बाकी अपडेट्स तो हमारे साइट पे, वेबसाइट पे, टेलीग्राम चैनल पर आती रहती है, तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें और वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हैं W W dot stats for fantasy dot com. तो इस मुकाबले में पचपन परसेंट इंडिया के और पैंतालीस परसेंट ऑस्ट्रेलिया के जीतने के चांसेस हैं, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि इंडिया की टीम इस बार वर्ल्ड कप जीत रही है। जी हाँ, according to me India may be the winner of this match. बाकी cricket is the game of uncertainty, सामने ऑस्ट्रेलिया है तो कुछ भी हो सकता है। आपको क्या लगता है, क्या इंडिया जीतेगी, क्या ऑस्ट्रेलिया जीतेगी, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें, पहली बार चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। धन्यवाद।